तो आज से हम स्टार्ट करने वाले हैं B pharmacy third semester pharmaceutical engineering में unit number one flow of fluid. ठीक है, यूनिट नंबर वन जो है आपको तीन चैप्टर में है। फर्स्ट है flow of fluid, second is size reduction and third is size separation. तो आज के इस लेक्चर में हम स्टार्ट कर रहे हैं flow of fluid और हम कवर करने वाले हैं कि फ्लूइड जो है फ्लो कैसे होता है, मैनोमीटर क्या होता है, कितने तरह का होता है, रेनॉल्ड नंबर और उसके सिग्निफिकेंस, Bernoulli theorem और उसकी एप्लीकेशन, साथ ही साथ एनर्जी लॉस। तो ये सारा एक ही लेक्चर में हम कवर करेंगे। फिर जो नेक्स्ट लेक्चर आएगा उसमें हम कवर करेंगे orifice meter, venturimeter, pitot tube and rotameter. तो चलिए लेक्चर को स्टार्ट करते हैं।
अगर आपको और लेक्चर देखने हैं तो मैंने प्लेलिस्ट की लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में दे रखी है, और अगर आपको नोट्स डाउनलोड करने हैं पीडीएफ फॉर्मेट में तो आप टेलीग्राम से जुड़िए, वहां पर मैंने आपको व्हाट्सएप के बारे में बता रखा है, व्हाट्सएप ग्रुप के बारे में। आप व्हाट्सएप ग्रुप फीचर से जुड़िए और वहां से आप नोट्स को डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलो शुरू करते हैं आज का लेक्चर।
तो जैसे कि मैंने आपको हर लेक्चर से पहले कहा है कि आपको लेक्चर को ध्यान से सुनना है, क्योंकि जितना ज़्यादा आप लेक्चर को ध्यान से सुनते हो उतना ही जल्दी आपको वो याद होता है। ठीक है, आप यहाँ पे सुनो, समझो और फिर लैंग्वेज तो आप खुद ही बना सकते हो। तो देखिए आज का आपका चैप्टर है flow of fluid, जिसमें मैंने बता दिया आपको कि मैं कितना कवर करने वाला हूँ इस लेक्चर में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मुझे बताइए कितने तरह के फ्लूइड होते हैं। सर फ्लूइड तो कई तरह के होते हैं, कोई विस्कस होता है, कोई नॉर्मल होता है, कोई कम विस्कस होता है, कोई ज़्यादा विस्कस होता है। ठीक है, अब एक बात बताओ, जो विस्कस ज़्यादा, विस्कस का मतलब होता है गाढ़ा, जो गाढ़ा ज़्यादा होता है क्या वो फ्लो कर पाता है सही से? नहीं सर, वो कम फ्लो कर पाता है। जैसे एक एग्जांपल मैं अगर आपको दूं, आप यहाँ पर खड़े हो और आपके पास दो बोतल है, एक बोतल में पानी है, ओके, एच टू ओ, और एक बोतल में हनी है, शहद है, ओके। तो एक बोतल में पानी है और एक बोतल में हनी है, और अगर मैंने आपको बोला कि आपको दोनों को फेंक देना है नीचे ज़मीन पर, तो क्या होगा? पानी तो फटाफट फ्लो हो जाएगा इस तरह से, और हनी जो है एक जगह पर रह जाएगा, फिर धीरे धीरे विस्कस होता है, बहुत बहुत गाढ़ा होता है ना शहद, तो धीरे धीरे आगे बढ़ेगा। तो पानी जो है जल्दी से फैल जाता है और जो हनी होता है वो धीरे धीरे आगे बढ़ता है। तो फ्लूइड किस पे डिपेंड करता है? विस्कोसिटी पे भी डिपेंड करता है। जो फ्लो होता है ना फ्लूइड का, वो विस्कोसिटी पे डिपेंड करता है। जितनी ज़्यादा विस्कोसिटी, अगर गाढ़ापन ज़्यादा होगा मतलब विस्कोसिटी ज़्यादा होगी, तो जो flow of fluid है वो कम होगा। और अगर विस्कोसिटी कम होगी, अगर गाढ़ापन ही नहीं होगा फ्लूइड में, तो वो जल्दी जल्दी फ्लो होगा। ठीक है, तो देखो यहाँ पर मैंने आपको बोला है कि ऐसा कोई भी सब्सटेंस जिसकी एबिलिटी हो फ्लो करने की, उसे हम कहेंगे उसकी फ्लो प्रॉपर्टी। जैसे सॉलिड, liquid and gas. यहाँ पर मैंने आपको तीनों बोल दिया, सॉलिड भी होते हैं, लिक्विड भी होते हैं, गैस भी होते हैं, कुछ सेमी सॉलिड भी होते हैं, मैं उनकी बात नहीं कर रहा अभी, मैं बात कर रहा हूँ सॉलिड लिक्विड गैस की। तो एक बात बताओ, क्या सॉलिड फ्लो करते हैं? हाँ जी बिल्कुल करते हैं। अब आप बोलोगे कैसे? तो सॉलिड के जो छोटे-छोटे पार्टिकल है, आप पाउडर यूज़ करते हो और जब आप पाउडर के बॉक्स से पाउडर को बाहर निकालते हो तो निकलते हैं ना वो, तो वो भी क्या है, सॉलिड पार्टिकल, वो भी क्या कर रहे हैं, फ्लो कर रहे हैं, ठीक है। तो सॉलिड पार्टिकल जैसे मैंने ये रख दिया, अब इसको मैं बोलूँगा इधर से पुश करूँगा तो ये आगे बढ़ेगा, ये यहाँ आ जाएगा कहीं पे, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हुआ, मैंने आपको सॉलिड पार्टिकल का फ्लो बताया कि अगर सॉलिड पार्टिकल यहाँ पे था और मैंने इस पर प्रेशर अप्लाई किया तो सॉलिड पार्टिकल यहाँ पर आके खड़ा हो जाएगा। अब एक बात बताओ, सॉलिड पार्टिकल में क्या कोई डिफॉर्मिटीज़ आएगी? डिफॉर्मिटीज़ का मतलब होता है कि क्या सॉलिड पार्टिकल ख़राब होगा? बिल्कुल ख़राब नहीं होगा, क्योंकि क्या होता है, ये यहाँ पर है, मैं इस पर प्रेशर अप्लाई करूँगा तो ये यहाँ पर आ जाएगा, सिंपल। अब यहाँ पे कोई भी डिफॉर्मिटीज़ नहीं आई। पर अगर मैं पानी और गैस की केस में बात करूँ, अगर मैं लिक्विड और गैस के केस में बात करूँ तो यहाँ पर क्या होता है, ध्यान से सुनना। जैसे कि मैंने आपको बताया, एक ग्लास आपके पास है और इस ग्लास में क्या है, पानी, ठीक है। और इधर मैंने एक दूसरा कंटेनर रख दिया, इधर मैंने सपोज करो एक बाल्टी रख दी बड़ी सी, ठीक है, बकेट रख दी। अब मैंने आपको बोला कि इसमें पानी ट्रांसफ़र करो, तो ग्लास में जो पानी था उसकी जो अलग, आ, एक तरह से मैं बोल लूँ तो अलग शेप थी। अब जब मैंने इसको इसमें डाला तो यहाँ पर कुछ अलग ही शेप आएगी, ठीक है। और अगर मैंने इसको छोटे से बकेट में डाल दिया तो अलग ही शेप आएगी। तो यहाँ पे क्या होता है, वाटर जो है डिफॉर्मिटीज़ आती है फ्लो के साथ। अगर मैं उसका कंटेनर चेंज करता रहूँ, सबसे पहले मैंने ग्लास में लिया, फिर मैंने बाल्टी में लिया, बकेट में लिया, उसके बाद फिर मैंने किसी भी टब वगैरह में ले लिया, कंटेनर चेंज करता जा रहा हूँ, तो यहाँ पर क्या चेंज हो रहा है, कंटेनर चेंज होने के साथ साथ यहाँ पर उसकी शेप और उसमें डिफॉर्मिटीज़ आ रही है, क्योंकि वो ग्लास में कुछ और शेप से था और बकेट में कुछ और था और जो टब है उसमें कुछ और होगा। तो यहाँ पर क्या होगा, चेंजेस आ रहे हैं। जैसे जैसे मैं कंटेनर चेंज कर रहा हूँ लिक्विड में चेंजेस आ रहे हैं, लिक्विड की शेप में चेंजेस आ रहे हैं, ठीक है। और गैस की अगर मैं बात करूँ तो एक बैलून है सपोज करो आपके पास, इस बैलून में गैस भर दिया आपने, ठीक है, तो इसका एरिया, इसका साइज सब अलग होगा। अब इसी गैस को मैंने रिलीज़ करके एक रूम में बंद कर दी तो रूम में अलग से फैलेगी ये। तो मतलब यहाँ पे क्या होगा, चेंजेस आएंगे। लिक्विड और गैस के केस में चेंजेस आएंगे। अगर आप जगह चेंज करते हो तो वो भी चेंज हो जाएंगे, कौन, लिक्विड और गैस। पर अगर आप सॉलिड की जगह चेंज करते हो, सॉलिड को मैंने, अ, ग्लास में डाल दिया, फिर उसी सॉलिड को उठा के मैंने टब में डाल दिया, तो वो सॉलिड तो एज इट इज़ रहेगा ना, बाकी लिक्विड और गैस तो चेंज हो जाएंगे। तो लिक्विड और गैस की फ्लो प्रॉपर्टी पढ़ेंगे, क्योंकि लिक्विड और गैस जो है चेंज हो रहे हैं अगर हम कंटेनर चेंज कर रहे हैं तो, ठीक है।
देखो यहाँ पर सॉलिड को अगर मैं मूवमेंट कर रहा हूँ तो उसमें कोई भी चेंज नहीं आएगा शेप में, पर अगर मैं वहीं लिक्विड को और गैस को चेंज करूँ, ठीक है, उसके कंटेनर चेंज करके देखूँ तो वहाँ पर चेंजेस आएंगे। और चेंजेस के साथ साथ डिफॉर्मेशन बोल सकते हो आप शेप में। शेप में डिफॉर्मेशन का मतलब होता है कि शेप चेंज हो रही है, कभी अलग शेप में था, फिर कंटेनर चेंज करोगे तो अलग शेप में आ जाएगा, ठीक है। चलिए, तो लिक्विड और गैसेस जो है फ्लूइड है, इससे हमें पता लग गया, क्योंकि गैसेस भी वही प्रॉपर्टी शो कर रहा है जो लिक्विड कर रहा है। अब यहाँ पे आप देखिए, यहाँ पे आपको एक टर्म दे रखी है फ्लूइड प्रेशर। फ्लूइड प्रेशर क्या होता है, नाम से पता लग रहा, जो फ्लूइड प्रेशर अप्लाई करे उसे हम कहेंगे फ्लूइड प्रेशर, ठीक है। जैसे ये लिक्विड फ्लो हो रहा है, अब इसका कितना प्रेशर लग रहा है उसे हम क्या कहेंगे, फ्लूइड प्रेशर। और फ्लूइड को हम क्या कहेंगे सर, फ्लूइड है मतलब लिक्विड है, और लिक्विड है मतलब पानी है, और पानी को हम कहते हैं हाइड्रो, तो this is known as hydrostatic pressure, okay. तो फ्लूइड प्रेशर या फिर आप बोल लो liquid pressure also known as hydrostatic pressure. The pressure apply by the fluid is known as fluid pressure. ऐसा प्रेशर जो फ्लूइड अप्लाई करे उसे हम क्या कहेंगे, फ्लूइड प्रेशर, जिसका एक और नाम क्या है, हाइड्रोस्टैटिक प्रेशर। क्लियर है। चलिए यहाँ पर आपको प्रेशर का फॉर्मूला दे रखा है, जैसा कि आप सभी जानते हैं प्रेशर इक्वल्स टू होता है फोर्स अपॉन एरिया। जो नहीं जानता वो सुन लो, क्लास एट्थ का फॉर्मूला है pressure equal to force upon area. और फोर्स क्या होता है, अगर मैं फोर्स का फॉर्मूला देखूँ तो फोर्स होता है मास इनटू ग्रेविटी। जितना भी उसका मास होगा और ऊपर से उसकी जितनी भी ग्रेविटी लगेगी उसे हम कहेंगे मास इनटू ग्रेविटी। और ग्रेविटी कितनी होती है, 9.8 होती है, पर हम कैलकुलेशन के लिए 10 मान के चलते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आपको दे रखा है, देखिए जो प्रेशर होता है वो होता है फोर्स अपॉन एरिया, या फिर आप सीधा लिख दो एफ बाय ए, एफ से फोर्स, ए से एरिया। और एफ को अगर मैं देखूँ तो वो होता है, फोर्स कैसा होता है, मास इंटू ग्रेविटी, ओके, और एरिया का एरिया। तो हमें यहाँ पे देखने को मिला कि force equal to M G and area का एरिया। और जैसा कि आप जानते हैं जो मास होता है, ग्रेविटी होती है, अगर मैं प्रेशर को लिखना चाहूँ अदर टर्म्स में तो एक बात आप ध्यान से सुनना। देखो यहाँ पर आपको लिखा है रो। रो का मतलब क्या होता है, atmospheric pressure. This is the atmospheric pressure, क्योंकि अगर यहाँ पे कोई कंटेनर मैंने रखा है तो उस पर ग्रेविटी लगेगी, साथ साथ एटमॉस्फेरिक प्रेशर भी लगेगा। तो यहाँ पर मैंने आपको लिखा हुआ है rho, okay, rho area height gravity. Height मतलब कितनी हाइट से है वो, ओके, और नीचे एरिया का एरिया। मतलब मैं यहाँ पर इस मास को इस तरह से लिख सकता हूँ रो ए एच। रो का मतलब एटमॉस्फेरिक प्रेशर, ए का मतलब एरिया, एच का मतलब हाइट, और जी का जी, ओके, और यहाँ पे ए का ए। अब यहाँ पे आप देखिए मैंने ए से ए को कट कर दिया, बच्चा रो एच जी, या फिर आप इसको बोल सकते हो रो जी एच, और ये आपने सुना होगा रो जी एच, ठीक है। अगर आपने क्लास इलेवन ट्वेल्थ अच्छे से पढ़ी है, क्लास इलेवंथ में भी था ये रो जी एच, तो प्रेशर को हम बोलते हैं रो जी एच। क्लियर है आपको? तो इस तरह से हमने प्रेशर डिटेक्ट करा कि प्रेशर का फॉर्मूला क्या होता है, रो जी एच, जहां पर रो का मतलब मैंने आपको बता दिया, एच का मतलब हाइट, जी का मतलब ग्रेविटी। चलिए, तो प्रेशर का फॉर्मूला हमने निकाला, हमने देखा कि फ्लूइड प्रेशर होता क्या है, हमने देखा कि flow of fluid में हम किसे पढ़ने वाले हैं। एक तो हम पढ़ने वाले हैं लिक्विड को, गैसेस को, क्योंकि these are the fluids, क्योंकि यहाँ पर क्या हो रहा है, शेप चेंज हो रही है, या फिर आप बोल सकते हो डिफॉर्मिटीज आ रही है। ओके, चलिए आगे चलते हैं। अब आपके सिलेबस में दे रखा था टाइप्स ऑफ manometer, तो यहाँ पर manometer को अच्छे से समझते हैं। देखो manometer क्या होता है, फ्लूइड का प्रेशर डिटेक्ट करने का काम करेगा। इस पूरे चैप्टर में जो flow of fluid है वहां पर manometer का एक काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल है। ये जो manometer है ये प्रेशर डिटेक्ट करता है, प्रेशर मेजर करता है, ये ध्यान रखना, काफ़ी इंपॉर्टेंट है manometer. ओके, तो manometer क्या करता है, प्रेशर को डिटेक्ट करता है। एक ऐसा डिवाइस है जो कि प्रेशर डिफरेंस को बताता है, किसी एक पॉइंट पे प्रेशर को बता देगा या फिर दो फ्लूइड के बीच में प्रेशर का डिफरेंस बता देगा। ध्यान से सुनना, या तो किसी एक पॉइंट पे प्रेशर बता देगा कि हाँ इस पॉइंट में क्या प्रेशर है, जैसे मैं आपको समझाता हूँ, या तो ये मैंने लिक्विड बना दिया और अब मुझसे कोई पूछता है विद्वान आकर कि सर यहाँ पर इस पॉइंट पे प्रेशर क्या होगा, तो इस पॉइंट पे प्रेशर निकालने के लिए मैं manometer का यूज़ करूँगा। और एक और स्टूडेंट आता है कि सर दो लिक्विड कंटेनर है आपके पास, तो ठीक है, अब इन दोनों में से जो प्रेशर डिफरेंस है वो कितना होगा, तो वो भी मैं पता करूंगा manometer से। तो यहाँ पर हम प्रेशर डिफरेंस का भी पता कर सकते हैं manometer से, साथ ही साथ एक पॉइंट पर प्रेशर कितना है वो भी पता कर सकते हैं manometer से। तो there are two type of manometer, simple and differential. जो सिंपल है वो एक पॉइंट पे बताएगा, नाम से पता लग रहा है सिंपल manometer, तो इसके काम भी सिंपल है कि ये जो फ्लूइड में एक पॉइंट होता है ना, वहां पर प्रेशर डिफरेंस बताएगा, मतलब प्रेशर बताएगा कि प्रेशर कितना है। और डिफरेंशियल मतलब दो, डिफरेंट मतलब दो अलग अलग, देखो एक कंटेनर ये, एक कंटेनर ये, अब दोनों के बीच में कितना प्रेशर डिफरेंस है वो डिफरेंशियल manometer बताएगा। क्लियर हो गया आपको? काफ़ी सिंपल है, नाम से आपको क्लियर होना चाहिए कि सिंपल manometer क्या करता है, एक पॉइंट पे प्रेशर बताता है, और यहाँ पर डिफरेंशियल manometer क्या करता है, दो कंटेनर में जो प्रेशर डिफरेंस होता है दो फ्लूइड में, वो हमें बताता है। ठीक है, तो देखो सिंपल manometer काम कैसे करता है, ध्यान से सुनना। जैसे कि मान लो यहाँ पर एक कंटेनर है, ये डायग्राम आप भी बना लेना, और इस कंटेनर में फ्लूइड है, ओके, और हमें एक पॉइंट पे पता करना है कि यहाँ पर प्रेशर कितना है, तो ये पॉइंट है। अब यहाँ से क्या होगा, हम manometer कनेक्ट कर देंगे, और manometer जब हम कनेक्ट करेंगे तो यहाँ से तो लगेगा एटमॉस्फेरिक प्रेशर, जो एटमॉस्फेयर का प्रेशर होता है वो इधर से लगेगा, और इधर से लगेगा फ्लूइड का प्रेशर, इधर से क्या लगेगा, फ्लूइड का प्रेशर।
तो इस तरह से हम कैलकुलेट कर लेंगे कि एटमॉस्फेरिक प्रेशर में से हम अगर मैं फ्लूइड प्रेशर माइनस कर दूं तो मुझे मिल जाएगा उस पॉइंट का प्रेशर। ठीक है सर, हमें यहाँ तक क्लियर हो गया कि जो सिंपल मैनोमीटर होता है वो एक पॉइंट पे प्रेशर डिटेक्ट करता है। और यहाँ पर एग्जांपल लिखा हुआ है यूट्यूब मैनोमीटर। ये यूट्यूब जिस पे आप पढ़ रहे हो वो नहीं है, ये यू है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट देखते हैं डिफरेंशियल मैनोमीटर। तो डिफरेंशियल मैनोमीटर क्या होता है मैंने आपको बता दिया, जहाँ पे दो फ्लूइड के बीच में प्रेशर का डिफरेंस अगर हमें बताना है तो हमें पता करना पड़ेगा with the help of differential manometer. यहाँ पर क्या होता है, इस तरह से आपको डायग्राम बनाना है। देखिए इसको ध्यान से। इस डायग्राम में आपको दो फ्लूइड दे रखे हैं। इस तरफ है फ्लूइड वन जिसका प्रेशर यहाँ पे आपको बता रखा है पी वन, और इस तरफ है फ्लूइड टू जिसका प्रेशर आपको बता रखा है पी टू। तो होता क्या है, यहाँ पर आपको दो फ्लूइड दे रखे हैं और इसके बीच में आपको प्रेशर डिफरेंस का पता करना है। और यहाँ पर हम एक फॉर्मूला भी डेराइव करेंगे, तो ध्यान से सुनना। मैंने एज्यूम किया है कि P1 का प्रेशर ज़्यादा है एज कंपेयर टू P2। मैं क्या एजम्पशन कर रहा हूँ कि P1 जो प्रेशर है वो ज़्यादा है एज कंपेयर टू P2, और अगर P1 का प्रेशर ज़्यादा है तो P1 जो है इस तरफ हावी होगा, अपना प्रेशर लगाएगा। और P1 जैसे ही प्रेशर लगाएगा, यहाँ का जो फ्लूइड था वो नीचे आएगा। यहाँ पे फ्लूइड भरा हुआ है वो नीचे की तरफ पुश होगा, और अगर ये फ्लूइड नीचे की तरफ पुश होगा तो यहाँ पे प्रेशर लगेगा लगेगा लगेगा, और यहाँ पर नॉर्मल लेवल था पर ये फ्लूइड जो है अब ऊपर की तरफ आएगा क्योंकि इधर से प्रेशर लग रहा है। अगर इधर से प्रेशर लगेगा तो यहाँ तक हमें क्लियर हो गया कि P1 का प्रेशर ज़्यादा है इसलिए वो प्रेशर लगा रहा है। तो सपोज करो यहाँ तक जो है फ्लूइड नॉर्मल लेवल पे था, पर जब P1 ने प्रेशर लगाया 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 तो यहाँ पे फ्लूइड में प्रेशर लगा, और ये जो नॉर्मल पॉइंट था जो यहाँ तक था, ये पॉइंट ऊपर उठने के लिए तैयार हो जाएगा क्योंकि इधर से प्रेशर आ रहा है। इधर से प्रेशर आएगा तो ये पॉइंट ऊपर उठेगा। अब ये पॉइंट कितनी हाइट तक उठा है ये हाइट हम कैलकुलेट कर लेंगे, ठीक है। और ये जो P2 है, P2 का मतलब जो दूसरा लिक्विड है वो भी अपना प्रेशर लगा रहा है, वो भी लगाएगा, हालांकि उसका कम है पर लगाएगा तो सही ना। तो ये भी अपना प्रेशर लगा रहा है इस तरह से इसको नीचे करने के लिए, पर यहाँ पर P1 का प्रेशर ज़्यादा है तो ये जो है इसको ऊपर उठा देगा इतना। तो ये जितनी हाइट ऊपर आया है उसे हम कैलकुलेट करेंगे, ठीक है। ये देखो आपको यहाँ पे H दिखा रखा है, H का मतलब होता है हाइट। तो प्रेशर मैंने आपको बताया था, यहाँ पर प्रेशर को हम कैसे डिनोट करते हैं, रो जी एच से, ओके। तो यहाँ पर आप देखिए, यहाँ पर आपको प्रेशर बता रखा है रो जी एच, ओके। और P2 इसलिए दिखा रखा है क्योंकि P2 में चेंजेस आए हैं।
तो यहाँ पर आप लिख सकते हैं P one equal to P two plus rho g H. अब आप बोलोगे सर ये पी वन पी टू के इक्वल कैसे हुआ? तो देखो यहाँ पर ये जो प्रेशर था ये यहाँ पर सेम था ना, that's why P one equal to P two. बाद में चेंजेस आ रहे हैं, बाद में हमने एजम्पशन किया तो यहाँ पर क्या होगा, रो जी एस तो आपको क्लियर है, मैंने ऊपर डिराइव करके दिखाया था। अब ये पी टू जो है इधर आएगा, और अगर पी टू इधर आता है, ठीक है, इक्वल टू के अगर इधर आता है पी टू, तो ये हो जाएगा P one minus P two. और P one minus P two को हम लिखते हैं डेल्टा पी, मतलब change in pressure. P one minus P two का मतलब क्या हो गया, डेल्टा पी। डेल्टा पी का मतलब क्या हो गया, चेंज इन प्रेशर। तो change in pressure equal to rho g H. और हमें यहाँ पर क्या करना है, रो लगा देना है, ग्रेविटी लगा देनी है, जितना हाइट में चेंज आया था वो लगा देना है, तो हमें मिल जाएगा प्रेशर डिफरेंस। तो इस तरह से आप सिंपली प्रेशर डिफरेंस को कैलकुलेट कर सकते हो। क्लियर है आपको यहाँ तक? तो हमने देखा flow of fluid, manometer, types of manometer. अब हम देखेंगे फ्लो किस तरह से होता है। देखो एक तो होता है नॉर्मल फ्लो, जिसे हम कहते हैं स्टेडी फ्लो, मतलब ये पाइप है आपका और यहाँ पर अगर फ्लूइड फ्लो हो रहा है तो वो नॉर्मल फ्लो है, ठीक है, नॉर्मल पानी बाहर आ रहा है, नॉर्मल फ्लूइड जो है फ्लो हो रहा है। पर एक होता है टर्बुलेंट फ्लो, जहाँ पर प्रेशर अप्लाई कर देते हैं हम। आप यहाँ पर खड़े हो, ठीक है, आपको मम्मी ने बोला बेटा जाओ पार्क में पानी दे के आओ, और आप जो लगे हो मस्ती करने उस पाइप को दबा रहे हो। अगर उस पाइप को आप दबाओगे तो उसका प्रेशर जो है तेज हो जाएगा इस तरह से। तो this is the turbulent flow, जहाँ पर प्रेशर जो है सेम नहीं है, कांस्टेंट नहीं है। तो देखो टर्बुलेंट का मतलब हो गया कि कांस्टेंट फ्लो नहीं है, और यहाँ पर जो स्टेडी फ्लो हो गया उसका मतलब है कांस्टेंट फ्लो। अगर आप पाइप को पकड़ के खड़े रहोगे तो उसमें पानी एक ही स्पीड से निकलेगा। So this is the steady flow, जहाँ पर कांस्टेंट फ्लो होता है। वहीं अगर आपने उसको दबा दिया तो होता क्या है, स्पीड से निकलेगा, तो यहाँ पर जो फ्लो होता है वो कांस्टेंट नहीं रहता। जहाँ कांस्टेंट फ्लो नहीं रहता उसे हम कहते हैं टर्बुलेंट फ्लो, और जहाँ फ्लो कांस्टेंट रहता है उसे हम कहते हैं स्टेडी फ्लो। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट देखते हैं रेनॉल्ड नंबर। रेनॉल्ड नंबर से आपको जनरली टू मार्क्स का ही क्वेश्चन आता है, पर कभी-कभी फाइव का आ जाए तो मैं बता देता हूँ कि आपको लिखना कैसे है। देखो सबसे पहले तो रेनॉल्ड नंबर की डेफिनेशन याद रखो, वो भी सिंपल लैंग्वेज में। तो देखो रेनॉल्ड नंबर होता क्या है, inertial force upon viscous force. क्या बोलेंगे हम इसे? Inertial force upon viscous force, उसे हम कहेंगे Reynold number. So it is the ratio of inertial force and viscous force, it is the Reynold number. And Reynold number में एक खास बात आपने देखी होगी, जैसे जैसे विस्कोसिटी बढ़ेगी जैसे जैसे विस्कोसिटी बढ़ेगी रेनॉल्ड नंबर जो है कम होता जाएगा। तो यहाँ पर विस्कोसिटी और रेनॉल्ड नंबर में रिलेशनशिप है कि जैसे जैसे विस्कोसिटी बढ़ेगी वैसे वैसे रेनॉल्ड नंबर जो है कम होता जाएगा। क्लियर है आपको? आगे चलते हैं, फिर आपको रेनॉल्ड नंबर जो है और अच्छे से क्लियर होगा। आगे आपको यहाँ पे फॉर्मूला दे रखा है रेनॉल्ड नंबर का, जहाँ पर आपको दे रखा है rho V D upon eta. Reynold number equal to rho V D upon eta. अब यहाँ पर रो क्या है, वी क्या है, डी क्या है, तो देखिए रो का मतलब हो गया डेंसिटी ऑफ फ्लूइड, वी का मतलब हो गया वेलोसिटी, डी का मतलब हो गया डायमीटर ऑफ पाइप, जिस पाइप से फ्लूइड फ्लो हो रहा है उसका डायमीटर, एंड ईटा का मतलब हो गया विस्कोसिटी ऑफ फ्लूइड। और जैसा कि मैंने आपको पहले ही कहा था, जितना ज़्यादा आप विस्कोसिटी करोगे उतना ही कम रेनॉल्ड नंबर होगा। ठीक है, तो यहाँ पर ये फॉर्मूला है, आपको याद रखना है, rho V D upon eta. क्या बोलोगे? Rho V D upon eta. मेरे साथ रिवाइज कर लिया करो, जैसे जैसे मैं रिपीट करता हूँ वैसे वैसे आप भी रिपीट करा करो। Rho V D upon eta क्या हो गया? रेनॉल्ड नंबर का फॉर्मूला। और रो का मतलब हो गया आपकी डेंसिटी ऑफ फ्लूइड, वी का मतलब वेलोसिटी, डी का मतलब diameter of pipe and eta का मतलब विस्कोसिटी ऑफ फ्लूइड। देखिए density of fluid, velocity and viscosity of fluid, और डी का मतलब हो गया डायमीटर ऑफ पाइप, जो पाइप का डायमीटर होता है, ठीक है, वो हो गया। तो this is the Reynold number. और यहाँ पर आप देखिए, अगर रेनॉल्ड नंबर थाउजेंड से कम हुआ तो जो फ्लो होता है ना वो स्टडी फ्लो होता है, मतलब एक कांस्टेंट स्पीड से होता है। देखिए मैंने आपको पहले बता दिया स्टडी फ्लो क्या होता है, तो यहाँ पर एक कांस्टेंट फ्लो होगा। ठीक है, कैसा फ्लो होगा बच्चों? कांस्टेंट फ्लो होगा। अगर रेनॉल्ड नंबर की वैल्यू थाउजेंड से कम आती है तो जो फ्लो होता है वो स्टडी होता है, मतलब कांस्टेंट होता है। पर अगर वहीं रेनॉल्ड नंबर की वैल्यू टू थाउजेंड से ज़्यादा आती है या अप्रोक्स अप्रोक्स इतनी आती है, तो वहाँ पर जो फ्लो होगा वो टर्बुलेंट फ्लो होगा। कैसा फ्लो होगा? टर्ब्यूलेंट फ्लो होगा। टर्ब्यूलेंट का मतलब होता है जहाँ पर कांस्टेंट फ्लो ना हो, उसे हम कहते हैं टर्ब्यूलेंट फ्लो। तो यहाँ पर रेनॉल्ड नंबर की वजह से हमें पता लग जाएगा कि फ्लो कैसा है, क्या स्टडी फ्लो है, मतलब क्या कांस्टेंट फ्लो है या फिर टर्बुलेंट फ्लो है, ये हमें पता लग जाएगा with the help of Reynold number. चलिए नेक्स्ट देखते हैं। यहाँ पे लिखा है it is used to predict the nature of fluid. जो रेनॉल्ड नंबर होता है वो नेचर ऑफ फ्लूइड बता रहा है। अब आप बोलोगे कैसे, तो हमने देखा ना कि हज़ार से कम वैल्यू अगर आ रही है रेनॉल्ड नंबर की तो स्टडी फ्लो होता है, मतलब वहाँ पर जो कांस्टेंट स्पीड होती है फ्लूइड की, कांस्टेंट फ्लो होता है। पर अगर दो हज़ार से ज़्यादा आ रहा है रेनॉल्ड नंबर तो वहाँ पर कांस्टेंट फ्लो नहीं होता फ्लूइड का। तो यहाँ पर ये जो रेनॉल्ड नंबर है ये प्रिडिक्ट करता है नेचर ऑफ फ्लूइड, कि फ्लूइड किस तरह से है, फ्लूइड स्टडी फ्लो वाला है या फिर टर्बुलेंट फ्लो वाला है। तो हमें पता है कि अगर स्टडी फ्लो वाला होगा मतलब रेनॉल्ड नंबर जो है हज़ार से कम है, और अगर टर्बुलेंट फ्लो वाला होगा मतलब रेनॉल्ड नंबर जो है दो हज़ार से ज़्यादा है।
Also use to study the sedimentation rate. और ये जो रेनॉल्ड नंबर है इससे हम सेडिमेंटेशन रेट की भी स्टडी करते हैं। तो this is all about Reynold number, इस तरह से आपको लिखना है, ठीक है। और यहाँ पर आप पॉइंट्स बढ़ा सकते हो, ये पहले लिखना, फिर ये लिखना, फिर स्टडी का मतलब समझा देना कि स्टडी का मतलब क्या होता है, इसी को आप डबल लिख सकते हो यहाँ पर। स्टडी का मतलब होता है कांस्टेंट फ्लो, फिर आप इस तरह से बना के दिखा देना। देखो जितना ज़्यादा डायग्रामेटिकली एक्सप्लेन करोगे, इंजीनियरिंग एक ऐसा सब्जेक्ट है, आने वाली जो यूनिट्स आएंगी उसमें डायग्राम से डायग्राम से construction, working principle, uses, advantage, disadvantage, that's it, यही सब करना है पूरी इंजीनियरिंग में, ठीक है। तो डायग्राम की तो प्रैक्टिस कर लो। चलिए आगे देखेंगे Bernoulli theorem. Bernoulli theorem में, में जो क्वेश्चन है वो दो तीन तरह से पुटअप होता है। जनरली तो Bernoulli theorem से टू मार्क्स का क्वेश्चन आता है, कभी-कभी फाइव मार्क्स का भी आ जाता है, और बहुत ही रेयर टेन मार्क्स का क्वेश्चन पूछा जाता है। बहुत ही रेयर, पाँच छः साल में एक बार टेन मार्क्स का आ जाता है। तो अभी हम इसको टू मार्क्स के अकॉर्डिंग करेंगे, और अगर किसी के सेमेस्टर एग्जाम में इसको टेन मार्क्स में पूछा गया है तो वो कमेंट कर दो, मैं इसका डेरिवेशन भी आपको अलग से बना के बता दूंगा। और Bernoulli theorem हम क्यों पढ़ रहे हैं, क्योंकि आगे जो भी है, जैसे venturi meter, pitot tube meter, rotameter, जिसको हम बोलते हैं रोटोमीटर, तो वो जितने भी हैं वहाँ पर आपको सब पे Bernoulli theorem अप्लाई करनी है, ठीक है। वो सारे बर्नौली पे बेस्ड है, तो इसलिए हमें Bernoulli theorem पढ़नी है। और Bernoulli theorem हम टू और फाइव मार्क्स के अकॉर्डिंग ही पढ़ेंगे, पर किसी सेमेस्टर एग्जाम में अगर टेन मार्क्स का क्वेश्चन Bernoulli theorem से आया है तो वो कमेंट करे, मैं उसके लिए डेरिवेशन वाला लेक्चर अलग से बना दूंगा कि Bernoulli theorem की डेरिवेशन कैसे हुई, बर्नौली का जो फॉर्मूला निकला वो कैसे निकला, उसका पूरा डेरिवेशन अलग से मैं बता दूंगा। चलिए स्टार्ट करते हैं Bernoulli theorem को। तो Bernoulli theorem काफ़ी ईजी है। जो मैकेनिकल एनर्जी है, साथ ही साथ जो ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी है, देखो एक तो मैकेनिकल एनर्जी हो गई, एक ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी हो गई, साथ ही साथ प्रेशर फ्लूइड का और काइनेटिक एनर्जी, ये सारी कांस्टेंट रहती है। ये जो मैकेनिकल एनर्जी है, पोटेंशियल एनर्जी है, फ्लूइड का प्रेशर है, काइनेटिक एनर्जी है, ये सब कुछ कांस्टेंट रहता है और उसी को हम कहते हैं Bernoulli theorem. देखिए यहाँ पे मैंने लिखा है प्रेशर कांस्टेंट है, रो वी स्क्वायर कांस्टेंट है, रो जी एच कांस्टेंट है, ये सब कुछ कांस्टेंट है। अब यहाँ पे मैंने आपको लिख दिया पी का मतलब होता है pressure exerted by the fluid. जो फ्लूइड अपना प्रेशर लगा रहा है उसे हम क्या कहेंगे, पी से डिनोट करेंगे। तो पी क्या हो गया, pressure exerted by the fluid. V क्या हो गया, यहाँ पे जो ये वी लिखा है इसका मतलब है velocity of the fluid. Rho क्या हो गया, density of the fluid. And H क्या हो गया, हाइट ऑफ द कंटेनर। जो कंटेनर की हाइट है उसे हम कहेंगे एच, और रो का मतलब हो गया डेंसिटी ऑफ फ्लूइड, वी का मतलब हो गया वेलोसिटी ऑफ फ्लूइड, और यहाँ पर जो पी है उसका मतलब हो गया pressure exerted by the fluid. जो फ्लूइड प्रेशर लगा रहा है उसे हम डिनोट कर रहे हैं पी से, जो वेलोसिटी है उसकी वी से, और जो उसकी डेंसिटी है वो डिनोट कर रहे हैं रो से, और जो कंटेनर की हाइट है उसको हम डिनोट कर रहे हैं एच से। तो this all are the constant. यहाँ तक क्लियर हो गया आपको। So this is the Bernoulli theorem, जहाँ पर क्या होता है सभी कांस्टेंट रहता है, प्रेशर, वेलोसिटी, डेंसिटी, ठीक है। और यहाँ पर हाइट से क्या मतलब है? हाइट से मतलब है जैसे मान लो यहाँ पर कोई फ्लूइड फ्लो हो रहा है ए पॉइंट से, ओके, और ये फ्लूइड जो है ऊपर जाके बी पॉइंट से भी फ्लो हो रहा है, तो यहाँ पर जब वो ऊपर गया तो उसका सब कुछ कांस्टेंट था। इस फ्लो के दौरान, इस अपवर्ड फ्लो के दौरान यहाँ पर सब कुछ कांस्टेंट रहा है। जो प्रेशर था वो भी कांस्टेंट रहा, जो वेलोसिटी थी वो कांस्टेंट रही, डेंसिटी कांस्टेंट रही। तो इसी को हम बोल रहे हैं Bernoulli theorem कि अगर वो अपना अपवर्ड मूवमेंट भी करता है तो उसमें सब कुछ कांस्टेंट रहता है, चाहे वो प्रेशर हो चाहे वो डेंसिटी हो, सब कुछ, ठीक है, वेलोसिटी, डेंसिटी, प्रेशर, सब कुछ। तो यहाँ पर आपको फॉर्मूला लिखा हुआ है, देखो ये पी वन मान लूँ मैं, तो P one plus half rho V one square rho G H one, मतलब यहाँ पे आपको जो फॉर्मूला दिखाया था अब यहाँ पे सब पे वन लगा दिया, P one rho V one square rho G H one. क्यों? क्योंकि यहाँ पे दो पॉइंट बना रखे हैं, एक, एक पॉइंट ए है तो ये वन मान लिया हमने, तो उस फॉर्मूले में सब पे वन लगा दिया, ठीक है। और ये पॉइंट बी है तो इसको हम पॉइंट सेकंड मान लें, तो फॉर्मूले में सब जगह टू लगा दो। तो देखो यहाँ पे P one P two, V one V two, G H one G H two कर दो आप, ठीक है। चलिए, तो इस तरह से आपको फॉर्मूले को लिखना है, क्लियर है आपको। तो this is the Bernoulli theorem, जहाँ पर सब कुछ कांस्टेंट रहता है और इसी पे बेस्ड है सब कुछ आगे जो भी हम पढ़ने वाले हैं। अब देखिए energy losses, एनर्जी लॉस कैसे होती है? जो फ्लूइड फ्लो हो रहा है, suppose this is the fluid, ये फ्लो हो रहा है, तो फ्लूइड के फ्लो होने के दौरान जब पाइप में फ्लूइड फ्लो होता है तो क्या-क्या चेंजेस आते हैं, कौन-कौन सी एनर्जी जो है लॉस हो जाती है। तो यहाँ पे लिखा है during flow some energy loses. Okay, flow के साथ क्या होता है, कुछ एनर्जी चली जाती है। फर्स्ट आपको यहाँ पे दे रखा है फ्रिक्शन लॉस। फ्रिक्शन लॉस क्या होता है, जैसे इस कंटेनर में से फ्लूइड जा रहा है, बह रहा है, बह रहा है, बह रहा है, तो यहाँ पर क्या होता है, इस कंटेनर से फ्लूइड टकराता है और इसकी वजह से यहाँ पर फ्रिक्शन लगता है, एक तरह से आप बोल सकते हो रगड़ लगती है, और यहाँ पर फ्लूइड जो है उस स्पीड से फ्लो नहीं हो पाता जिस स्पीड से उसे फ्लो होना होता है। तो फ्लो क्यों नहीं हो पाता? क्योंकि यहाँ पर फ्रिक्शन लग जाता है कंटेनर का। जिस भी कंटेनर से वो फ्लूइड फ्लो हो रहा है उस पाइप में फ्रिक्शन लग गया, जो फ्लूइड है वो यहाँ पर आके इस तरह से धक्के लगाने लग गया, जबकि उसको तो सीधा फ्लो होना था। So this is the frictional loss.
During flow of fluid in pipe, some friction apply on fluid by the wall of pipe and it is oppose the flow. During this some energy loses. Okay, ठीक है सर, हमें यहाँ तक क्लियर हो गया। हमें क्लियर हो गया कि जब फ्लूइड फ्लो होता है तो वो कंटेनर से टकरा के फ्रिक्शन की वजह से अपनी कुछ एनर्जी जो है लूज़ कर देता है, उसे हम कहते हैं फ्रिक्शनल लॉस। यहाँ पर आपको हैगन पोसली इक्वेशन दे रखी है जिसकी मदद से फ्रिक्शन लॉस बताया गया है। तो हैगन पोसली इक्वेशन क्या होती है? डेल्टा पी एफ, क्या बोलोगे? डेल्टा पी एफ, ये बी एफ नहीं है तुम्हारा, ये डेल्टा पी एफ है। Okay, equal to 32 L U mu D square. मेरे साथ बोलो यू म्यू, क्या बोलोगे? U mu, U mu L D square 32, और ये तुम्हारा बी एफ नहीं डेल्टा पी एफ है, तो हो गया ना फॉर्मूला याद। यू म्यू, क्या बोलोगे? You mu. चलिए देखते हैं कि ये यू म्यू क्या है। तो यू तो होता है वेलोसिटी ऑफ फ्लूइड और म्यू हमेशा ज़्यादातर आपको विस्कोसिटी ही देखने को मिलेगी। तो यू तो हो गया वेलोसिटी ऑफ फ्लूइड, म्यू हो गया विस्कोसिटी ऑफ फ्लूइड, एल हो गया length of the pipe, D हो गया diameter and delta P F जो कि आपका बी एफ नहीं पी एफ है, वो हो गया फ्रिक्शन लॉस। तो यहाँ पर आपको सारा क्लियर है। फ्रिक्शन लॉस आप कैसे बताओगे? सीधी सी बात है, देखो डेल्टा पी एफ क्या हो गया? Friction loss. एक बात बताइए, जिसका डायमीटर ज़्यादा, जिसका डायमीटर बहुत ही बड़ा होगा पाइप का, जैसे मान लो इतना बड़ा पाइप है, ठीक है, इतना बड़ा डायमीटर का है, और यहाँ से फ्लूइड फ्लो होगा, यहाँ से जो फ्लूइड है वो इस तरह से अगर फ्लो होगा तो वो क्यों ही कंटेनर को टकराएगा? कम टकराएगा ना, क्योंकि इतनी सारी जगह है निकलने के लिए, तो वो आसानी से निकल जाएगा। हालांकि ऊपर से भी पानी आएगा पर वो कम टकराएगा। तो जितना ज़्यादा डायामीटर होगा पाइप का उतना ही कम फ्रिक्शन लॉस होगा। पाइप से पानी कम टकराएगा तो फ्रिक्शन लॉस कम होगा। तो सीधे से फॉर्मूले से हमें पता लग गया कि अगर आप डायमीटर बढ़ा दोगे पाइप का तो फ्रिक्शन लॉस जो है कम हो जाएगा। और ये 32 कांस्टेंट है। ओके, तो म्यू यू या फिर आप बोल लो यू म्यू, तो यू हो गई वेलोसिटी ऑफ फ्लूइड, म्यू हो गया विस्कोसिटी ऑफ फ्लूइड, एल हो गया length of the pipe, delta P F, delta P F है, बी एफ नहीं है, friction loss and D equal to diameter, diameter of the pipe. चलिए सेकंड इज एनलार्जमेंट लॉस। ये काफ़ी सिंपल है, देखिए देखो यहाँ पर दो तरह से पाइप मैंने आपको दिखा रखे हैं। स्टार्टिंग में जो पाइप मैंने लगाया हुआ है वो छोटा है, मतलब यहाँ पर जो प्रेशर होगा ना फ्लूइड का वो ज़्यादा होगा। बाद में जो पाइप मैंने लगाया हुआ है वो बड़ा है, मतलब यहाँ पर जो प्रेशर होगा वो कम होने लग जाएगा, क्योंकि यहाँ पे तो तेज़ी से फ्लो होगा फ्लूइड और यहाँ पर धीरे-धीरे होने लग जाएगा क्योंकि जगह ज़्यादा है, डायमीटर ज़्यादा है। तो स्टार्टिंग में जो प्रेशर होगा फ्लूइड का वो तेज़ होगा और बाद में कम होने लग जाएगा।
क्लियर है आपको यहाँ तक? तो यही सब बता रखा है। स्क्रीनशॉट हो गया, बताओ, चलो कोई बात नहीं, फ्लूइड के फ्लो में स्क्रीनशॉट भी बढ़िया। तो यहाँ पर क्या हुआ, ध्यान से सुनना, जब स्पीड जो है ज़्यादा थी, यहाँ पर तो वेलोसिटी ज़्यादा थी फ्लूइड की, और यहाँ पर जो है कम हो गई। तो on increasing the pipe size, जब मैंने पाइप के साइज़ को बढ़ाया, सम वेलोसिटी चेंजेस, बिल्कुल वेलोसिटी में चेंज आया क्योंकि यहाँ पर वेलोसिटी ज़्यादा थी और यहाँ पर वेलोसिटी कम हो गई। तो जब भी मैंने पाइप के साइज़ को बढ़ाया, वेलोसिटी जो है ज़्यादा से कम हो गई, और इसी के कारण जो है एनर्जी लॉस हुई कुछ उस फ्लूइड की। क्योंकि अगर आपको बोले कि आप इस स्पीड से भागो, फिर आपको बोले कि और तेज़ भागो, तो आपकी एनर्जी तो लॉस ही होगी ना। या आपको बोलेंगे धीरे धीरे भागो तो भी एनर्जी लॉस होगी। एक कांस्टेंट होता है वो बढ़िया होता है, ठीक है। तो यहाँ पर जब मैंने पाइप के साइज को बढ़ाया तो वेलोसिटी में फ़र्क आया, और वेलोसिटी में फ़र्क आने की वजह से एनर्जी का लॉस हुआ। This is known as enlargement loss, क्योंकि यहाँ पर पाइप की साइज को बढ़ाया, so this is the enlarge, enlarge मतलब बढ़ाया, enlargement loss. Now next is constriction loss. नाम से पता लग रहा होगा कॉन्स्ट्रिक्शन मतलब जो पाइप बड़ा था अब उसे छोटा कर दिया, और यहाँ पर वेलोसिटी जो है कम थी। अगर पाइप बड़ा होता है तो वेलोसिटी कम होती है, और यहाँ पर पाइप छोटा था तो फ्लूइड जो है तेजी से फ्लो होगा, तो यहाँ पर वेलोसिटी ज़्यादा थी। तो कॉन्स्ट्रिक्शन लॉस में क्या होता है, आगे जाके पाइप को हमने कॉन्स्ट्रिक्ट कर दिया, सकड़ा कर दिया, नैरो कर दिया। देखिए इतना सा पाइप कर दिया, पहले इतना बड़ा पाइप था, अब उसको आगे जाके इतना सा पाइप कर दिया, ठीक है, छोटा कर दिया। पहले इतना बड़ा यहाँ से आने जाने का था, पर अब इतना सा कर दिया, तो वेलोसिटी में चेंज आया, और वेलोसिटी में चेंज आने की वजह से क्या हुआ, एनर्जी का लॉस हुआ। तो this is known as constriction loss. Now next is fitting loss. Fitting loss में क्या होता है कि आपने क्या करा, पाइप को बेंड कर दिया। अगर आप पाइप को बेंड करते हो, जैसे फ्लो जो है इस तरह से होना था, पर आपने क्या करा, फ्लो यहाँ से हो रहा है और पाइप को बेंड करके इस तरफ फ्लो करा रहे हो, तो यहाँ पर भी ये कुछ टकराएगा इधर और कुछ टकराएगा यहाँ पे और फिर नीचे आएगा, तो यहाँ पर क्या होगा, एनर्जी का लॉस होगा। क्लियर है आपको? तो इस तरह से भी एनर्जी जो है लॉस होती है flow of fluid में। क्लियर है आपको यहाँ तक? चलिए आगे देखते हैं। आगे आपको दे रखा है rate of flow of fluid, तो ये हम नेक्स्ट लेक्चर में देखेंगे, जहाँ पर हम कवर करने वाले हैं orifice meter, venturi meter, pitot tube meter and rotameter, या फिर आप बोल लो रोटोमीटर। ओके, क्योंकि आपके सिलेबस में रोटो लिखा है, पर मेरे को आदत है रोटा बोलने की, तो रोटोमीटर। ओके, सो ये नेक्स्ट लेक्चर का पार्ट है। आई होप आपको आज का लेक्चर क्लियर हुआ होगा, जिसमें हमने देखा fitting loss, constriction loss, enlargement loss, उससे पहले देखा हेगन पोस्ले इक्वेशन, जहाँ पर फ्रिक्शन लॉस में हमने देखा था ये एनर्जी लॉसेस थे कि जब फ्लूइड फ्लो होता है तो कौन कौन सी एनर्जी लॉस होती है, कैसे कैसे एनर्जी लॉस होती है आई मीन। उससे पहले हमने देखा Bernoulli theorem, जहाँ पे सब कुछ कांस्टेंट रखा। अगर इससे ज़्यादा बड़ा क्वेश्चन आता है तो आप कमेंट करो, मैं आपको डेरिवेशन बता दूंगा। उससे पहले हमने देखा Reynolds number, steady flow, turbulent flow, manometer में आप प्रेशर कैसे डिटेक्ट करोगे, डिफरेंशियल मैनोमीटर क्या, सिंपल मैनोमीटर क्या, मैनोमीटर होता क्या है, प्रेशर का फॉर्मूला कैसे डिराइव किया, उसके बाद सॉलिड लिक्विड गैस में कंपेयर किया था स्टार्टिंग में। तो ये था आपका पहला चैप्टर का एक लेक्चर। अब जो नेक्स्ट लेक्चर आएगा उसमें पहला चैप्टर आपका खत्म हो जाएगा, जिसका नाम है flow of fluid. लेक्चर कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताना। अगर आपको कोई भी डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हो। Have a nice day, thank you, subscribe and share for more.